तो डूरे बूरा कौन लोग थे समिशत के लोग थे दोचार नहीं था तुम पोली में रात के अंदिर अंदिर यह तो अ यह वैसा है यह बक्षी को ठीक हैं दापीर मठ्था गली कें दा मंदिर बहुत प्राचिन मंदिर आपक पुछ सब्सक्राइब निकाल के तोड़ के खंडित करा गए उसको बास पास वाला ने भूला करा तो जब तक वहां से भाग लिए मतलब बतारे अकबार माईगे के इनको चार्ज नों पकड़ लिए अभी तक किसी को भी नहीं पकड़ा गया उसमें पुलिस वाले साथ में थे उनको जो वापे थे उसके मोजी उतनकान कैस का का चाहिए ऐसे खरकी जब तक उनको सैड में लेगा है जब तक उनने पुरी मूर्तियां खंडित कर दी यह 200 साल प्रणा मंदीर है श्यू परिवार है पूरा हम यह चाते हैं यह ता इस्तिति कि वह शराप पी है और मंदी को तोड़ा है अमने गंसाने में रात को शिकायत करी थी और अभी देलिए चोकी पर भी आया है अगर हमारा काम नहीं होगा तो हम हमारे शेत्रे बंद करेंगे रोड़ पर बैटेंगे सब कुछ करेंगे फिर पंकर व्यास जटना है जिसे कि मल मंदीर को खंडित करा मूर्तियों को तोड़ा गया और जान पूच के हिंदू भावना को बढ़काने के लिए ऐसा उपर तो किया गया और इस मंदीर से हमारे पूरे शेत्रवास्यों के आस्ता जोड़ी वी है यह मंदीर आज करीवन 300 साल पुराना है और जब यह लोग कहत हैं कि इस मंदीर को मैं प्रॉपर्टी को बेच दिया गया है लेकिन इस प्रॉपर्टी के बेचान के अंदर कहीं यह उल्लेक नहीं किया गया है कि इस मंदीर को भी बेचा गया है क्योंकि जो वित्रह को उसने साफ साफ कहा था कि मैं प्रॉपर्टी बेच रहूं लेकिन य कि आगे हमारी प्रशाशन से यही मांग है कि जो मंदिर हमारा बना तूटा गया है उसको यथावत इस सिती में वापिर लाया जाए और उसके लिए सुरक्षा की कुछ वरिस्ता की जाए जिससे कि आगे इंदा फ्यूचर में इस तरह की घटना करमला गट सके संदीप तवर दस से ग्यारा के बीच में जो बक्षी ओटी पील बिटली में प्याचीजिन शिव मंदिर है उसको कुछ ऐसामाजिक चतों ने तोड़ पूर करके शिव परिवार की प्रतिमा को खड़ित कर दिया है सबसे बड़ी बात है वहां के लोगों का कहना है कि इसमें पुलिस वालों का सपोर्ट भी था पुलिस वाले वहां खड़े उके वो मंदिर दुड़ा रहे हैं तो हमारी प्रसाशन से यही मांगे कि एक तो मंदिर वापस बनवाजा है सह संबान बनवाजा है और झाल झालों के लिए बनवाजा है